नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 28 अप्रैल से 18 से 44 साल के सभी व्यक्तियों के लिए वैक्सीन का Registration स्टार्ट होने वाला है। तो ये वैक्सीन का Registration हम कैसे करते हैं, इस वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले आप गूगल पर जाएंगे और गूगल पर लिखेंगे Covid dot my government, Covid my government, Covid my government पर आप क्लिक करेंगे। कोविड माई गवर्नमेंट पर तो सबसे ऊपर ही आपको एक वेबसाइट दिखाएगी, my government dot in Covid nineteen India fights corona. आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके Registration वाले पेज के लिए पेज पर पहुंच जाएंगे। जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं सेलेक्ट लैंग्वेज, यहां पर आप लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं हिंदी इंग्लिश के अलावा भी, जैसे हिंदी, इंग्लिश, बंगला, मराठी, गुजराती, पंजाबी, जो भी आप चूज़ करना है चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद लेटेस्ट नोटिफिकेशन के नीचे लिखा हुआ है वैक्सीन Registration. आप वैक्सीन Registration दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो आप आरोग्य सेतु से कर सकते हैं और एक आप इसी पेज से कर सकते हो, माई गवर्नमेंट के पेज से, कोविन पर क्लिक करके। हम कोविन पर क्लिक करते हैं। कोविन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो Registration के लिए हम इसके होम पेज पर पहुंच जाते हैं। यहाँ पर लिखा आता है इंटर योर मोबाइल नंबर। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, जैसे कि सिर्फ टेन डिजिट का मोबाइल नंबर इंटर करना है, प्लस नाइन वन जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब आप गेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। गेट ओ टी पी पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल में सिक्स डिजिट का ओ टी पी आएगा। जैसे कि ऊपर दिखाई दे रहा है सिक्स डिजिट का ओ टी पी आ गया। मैं इंटर करता हूँ seven double three two seven six, seven double three two seven six. इस पर आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई पर जैसे ही क्लिक करते तो इस अकाउंट पर जितने लोगों का कोरोना टीका लगा हुआ है वो सारी डिटेल्स आ सकती है। दोस्तों, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि एक मोबाइल नंबर पर आप चार लोगों को टीका लगा सकते हैं। जैसे कि इस पर टीका मुझे लग चुका है और मेरी मम्मी को भी लग चुका है। मम्मी का जैसे कि सेकंड डोज बता रहा है कि बारह मई को लगेगा, बारह मई को आना है। और यहाँ पर जैसे कि नीचे साइड में लिखा हुआ है ऐड मोर, आप ऐड मोर पर क्लिक करेंगे। ऐड मोर पर जैसे ही क्लिक करेंगे सबसे ऊपर लिखा आ रहा है फ़ोटो आईडी प्रूफ। आप फ़ोटो आईडी प्रूफ पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, pension passbook, NPR smart card, voter ID, इसमें से कोई भी एक चीज़ होना आपके लिए अनिवार्य है।
जैसे आप आधार कार्ड के थ्रू Registration करना चाहते हैं तो आप आधार कार्ड पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपका आधार नंबर पूछा जाता है। आप आधार नंबर पर आधार नंबर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आधार कार्ड पर जो नाम था वो टाइप कर दीजिए। उसके बाद मेल फीमेल दीजिए और, और आधार कार्ड में जो आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी है वो बता दीजिए। उसके बाद ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर आप दोस्तों जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका Registration सक्सेसफुली हो जाता है। इसके बाद आपको मैसेज आता है कि आपको नियर हॉस्पिटल में कितनी तारीख को जाना है। आप उतनी तारीख को नियर हॉस्पिटल में चले जाइए, आपको वैक्सीन टीका लग जाएगा। ओके दोस्तों, धन्यवाद।